हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम Building Materials के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का lecture. Question number one, the average specific surface of cement is closer to. Cement का एवरेज स्पेसिफिक सरफेस किसके क्लोजर होता है वो हमें यहाँ बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा, थ्री लाख मिलीमीटर स्क्वायर पर ग्राम इसका आंसर हो जाएगा। Question number second, white cement is the cement and low heat cement is used in structure. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। वाइट सीमेंट क्या होती है, कॉस्टलियर, कॉस्टलीस्ट होती है, महँगी होती है। और यहाँ पर जो दिया है लो हीट सीमेंट वो क्या होती है, थिक स्ट्रक्चर में यूज की जाती है। तो इसका बी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा, कॉस्टलीस्ट कॉमा थिक इसका आंसर हो जाएगा। Question number third, which of the following statements is are correct incorrect. यहाँ पर क्या बताना है, निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। इनकरेक्ट मतलब गलत स्टेटमेंट हमको यहाँ बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो बी ऑप्शन में क्या दिया है, strength of concrete increases below freezing point of water. तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा, यानी कि गलत हो जाएगा। तो बी ऑप्शन यहाँ, बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाए, आंसर हो जाएगा इसका। Question number four, the number of cement bags in a pile of size four into three into zero point nine milli zero point nine metre height in a cement store could be. यहाँ पर क्या बोल रहा है वो, नंबर ऑफ सीमेंट बैग्स के बारे में बात कर रहा है कि नंबर ऑफ सीमेंट बैग्स एक पाइल में, यानी कि एक पाइल का मतलब क्या हुआ, एक कॉलम के रूप में अपन उसको आ, सीमेंट के बैग को क्या करेंगे, अरेंज करेंगे। तो कितनी हाइट में सीमेंट को अपन स्टोर कर सकते हैं, वो कितने, उनकी संख्या बताना है हमको। यहाँ पर कितने नंबर ऑफ सीमेंट बैग हमको यहाँ बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा टू हंड्रेड यहाँ पर हो जाएगा। कितने हो जाएंगे, दो सौ बैग्स हो जाएंगे। तो डी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Question number five, an ideal warehouse should have. एक आइडियल वेयर हाउस में होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए उसमें वो हमको बताना है। वेयर हाउस मतलब होता है जहाँ पर हम स्टोरेज करते हैं, सीमेंट स्टोर करते हैं, उसको वेयर हाउस बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ई ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ the above इसका आंसर हो जाएगा। क्योंकि देखो पहले ऑप्शन में क्या दिया है, water proof masonry walls. Where एक आइडियल वेयर हाउस है उसकी मतलब जो मेजनरी वॉल्स है, दीवार है उसकी, वो कैसी होनी चाहिए, वाटर प्रूफ होनी चाहिए। बी वाले ऑप्शन में क्या दिया है, वाटर प्रूफ रूफ, तो ये वाला ऑप्शन भी यहाँ सही हो जाएगा। सी वाले ऑप्शन में क्या दिया है, windows limited in number and should not allow seepage of water during the rainy season. तो ये वाला भी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ विंडो की संख्या क्या होनी चाहिए, लिमिटेड होना चाहिए, और इसमें जो सीपेज ऑफ वाटर है वो भी क्या, वो क्या, वो क्या होना चाहिए, उसमें नहीं आना चाहिए, मतलब जो बरसात के टाइम में। यहाँ डी ऑप्शन में क्या दिया है, floor of one fifty M M thick concrete slab, तो ये ऑप्शन भी सही है। तो इसलिए यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा all, all of the above इसका आंसर हो जाएगा, ई ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Question number six, for rapid hardening Portland cement. Rapid hardening Portland cement के लिए हमको यहाँ बताना है इन ऑप्शन में से।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Initial setting time should not be less than five minute and final setting should not be more than thirty minute. जो रैपिड हार्डनिंग पोर्टलैंड सीमेंट है उसका इनिशियल सेटिंग टाइम पाँच मिनट से कम नहीं होना चाहिए और फाइनल सेटिंग टाइम है वो थर्टी मिनट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Question number seven, which of the following statements is incorrect. हमको यहाँ पर निम्नलिखित में से क्या बताना है, जो स्टेटमेंट जो कथन कैसा है, इनकरेक्ट है, वो गलत है, वो वाला हमको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये ऑप्शन यहाँ इनकरेक्ट हो जाएगा। क्या दिया है इसमें, the size of the gel pores is finer than four into ten to power minus four M M. तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, यहाँ इसका आंसर हो जाएगा। Question number eight, in the manufacture of cement definite proportions of argillaceous and calcareous materials are burnt at a temperature of. यहाँ पर क्या बताना है कि सीमेंट के मैन्युफैक्चर में जो निश्चित अनुपात में, जो निश्चित प्रोपोर्शन में हम आर्गिलेशियस और कैलकारेशियस मटेरियल्स का यूज करते हैं के टेम्परेचर बर्न करने के लिए, वो टेम्परेचर हमको बताना है कि कितने टेम्परेचर पर उसको बर्न बर्न करते हैं, यानी कि जलाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौदह सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। कितना आंसर हो जाएगा इसका, चौदह सौ पचास डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Question number nine, consider the following oxides. पहला पहला पॉइंट दिया है यहाँ पर, पहला, पहला क्या दिया है, पहले नंबर पर A L two O three, C O और एस आई ओ टू दिया हुआ है, ठीक है। इसमें क्या पूछ रहा है वो, the correct sequence in increasing order of their percentage in ordinary Portland cement. यहाँ पर ये पूछ रहा है कि ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट में इनका करेक्ट सीक्वेंस पूछ रहा है इंक्रीजिंग ऑर्डर में कि कितना परसेंटेज के बाद इनका करेक्ट इंक्रीजिंग ऑर्डर, मतलब बढ़ते क्रम में क्या ऑर्डर होगा वो हमको यह बताना है। तो इसका यहाँ नीचे ऑप्शन दिए, इसमें से हमें बताना है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, one comma three comma two हो जाएगा, यानी कि इसका जो इंक्रीजिंग ऑर्डर है वो क्या हो जाएगा, A L two O three comma S I O two comma C A O हो जाएगा। तो यानी कि बी ऑप्शन में ये दिया हो तो बी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Question number ten, if P is the standard consistency of cement, the amount of water used in conducting the initial setting time test on cement is. ये यदि पी क्या है, स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी ऑफ सीमेंट है, the amount of water used in conducting the initial setting time test on cement is. यहाँ सीमेंट के इनिशियल सेटिंग टाइम टेस्ट में हम जो वाटर का अमाउंट है वो हमको यहाँ बताना है, कितना अमाउंट यूज किया था पानी का वो हमें बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा zero point eight five P हो जाएगा। तो बी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा।